नमस्कार दोस्तों, how to improve chess with the help of a mobile phone blue pen series में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं क्रेजी बिशप ऐप में नाइन पॉइंट्स का मटेरियल हैंडीकैप लेकर, यानी उस ऐप में क्वीन ऑड्स एक ऑप्शन है जब हम न्यू गेम सिलेक्ट करते हैं, जिसमें उस ऑप्शन में आपको ब्लैक कलर लेना होता है, जिससे आप वाइट के नाइन पॉइंट्स यानी उसकी क्वीन को रिमूव कर देते हैं। ए फोर आया है डी फाइव। ये मैं अपने फर्स्ट थ्री वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि ये एक मेरा मोटिवेशनल ट्रेनिंग मेथड है जो मैं छोटे बच्चों पे ऑलरेडी अप्लाई कर चुका हूँ इतने सालों से, और उसके मुझे बहुत ही मैजिकल रिजल्ट्स मिले हैं। जैसा कि मैंने मेरे पहले वीडियो में भी कहा है, जो छोटे बच्चे होते हैं एक बार जब वो पीसेस चलाना सीख लेते हैं, यानी बेसिक्स जब उनको आ जाता है, तो इतने छोटे बच्चे को जब हम ये गेम सिखाते हैं कि इसको आगे और कैसे अच्छा खेलना चाहिए, कैसे प्रैक्टिस करनी चाहिए, तो कई बार उनको सारे पीसेस बोर्ड पर रखकर हम वो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करवा पाते जो कि ज़रूरी होते हैं। तो यहाँ हम इन बच्चों को मटेरियल हैंडीकैप ऑप्शन के साथ नाइन पॉइंट्स एडवांटेज स्टार्टिंग से देना है हमको, यानी आपको ब्लैक कलर लेना है यहाँ पर। और क्रेजी बिशप ऐप में आप जब लेवल सिलेक्ट करेंगे तब वहाँ पे जब वाइट की क्वीन स्टार्टिंग से ही नहीं रहेगी तो आपको उनको ये बताना है बच्चों को कि वो स्टार्टिंग के टेन फिफ्टीन मूव्स में सारे पीसेस बाहर निकाल कर खेले, किसी एक साइड कैसलिंग करे और उसके बाद दोनों रुक्स को किंग क्वीन की प्लेस पर लाए, यानी जिसको मैं रुक अटैचमेंट कहता हूँ। उसके बाद सेम पॉइंट से सेम पॉइंट्स की लड़ाई करना है। तो इससे उनको गेम में एक विनिंग प्लान मिलता है। अदरवाइज ये देखा गया है मैक्सिमम कि जब छोटे बच्चों को चेस सिखाया जाता है तो इतनी जल्दी कॉन्सेप्ट क्लियर उनके नहीं हो पाते हैं, क्योंकि जब सारे पीसेस बोर्ड पर होते हैं, इक्वल पोजीशन होती है, तो उसके बाद बच्चे को अटैक करना, प्लानिंग सिखाना, ट्रिक्स बताना, ओपनिंग बताना, कई ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो एक गेम सिखाने के लिए बच्चों को बताने होते हैं। तो यहाँ पे एक तरह से ये मेथड चूज़ करने से उनको इंटरेस्ट भी डेवलप होता है उनमें, प्लस उनको मज़ा भी आता है खेलने में। वो एक तरह से जैसे ही नाइन पॉइंट्स एडवांटेज उनके पास हैं तो वो आश्वस्त हो जाते हैं। मैं यहाँ खेलूँगा डी क्रॉस सी फोर कि हाँ अब तो इस गेम में हम जीत ही जाएंगे, हमारे पास ऑलरेडी एडवांटेज है। और ये जो मटेरियल हैंडीकैप का जो फ़ायदा है ये इन बच्चों को एक्चुअल गेम में भी मिलता है। जब आप मान लीजिए कि इन्हीं के जो ओपोनेंट है, अगर मान लो वो किसी न किसी तरह से गलती करेंगे और उनकी गलती की वजह से, मतलब उनके ओपोनेंट की गलती की वजह से अगर इन बच्चों को नाइन पॉइंट अगर फ्री मिल गए, तो आप ये देखिए कि उनके पास पहले से इस चीज़ की प्रैक्टिस है कि कैसे उनको यहाँ पर जीतते आना चाहिए। अब मैं यहाँ पर खेलूँगा आर एट डी एट, यानी जिस चीज़ की हमने पहले से प्रैक्टिस कर रखी है और रियल गेम में जब ओपोनेंट ने उनको नाइन पॉइंट फ्री में दे दिए हैं, या आगे जाके ये मान लेते हैं कि फाइव पॉइंट फ्री में दे दिए हैं या थ्री पॉइंट्स फ्री में दे दिए हैं, तो जो हमारे Students हैं जिन्होंने इसकी पहले से प्रैक्टिस कर रखी है वो यहाँ आसानी से गेम में उनके साथ विन कर पाएंगे। अब मैं यहाँ पर खेलना चाहूँगा एच सिक्स, एच फाइव खेला है उसने, तो अब मैं यहाँ पर खेलना चाहूँगा बी सिक्स, ई थ्री खेला है उसने, मैं खेलूँगा यहाँ पर B cross A five, D five खेला उसने, मैं खेलूँगा सी सिक्स। जितने बोर्ड पर पीसेस कम होते हैं उतना मैंने देखा है कि बच्चों को खेलने में और मज़ा आता है। तो यहाँ मैं और एक बात कहना चाहता हूँ कि मैंने मेरी प्लेलिस्ट में मेरे अभी तक के जितने वीडियोस, मैं हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोस बना चुका हूँ अलग-अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर। ये सभी वीडियो की मैंने प्लेलिस्ट में मेरी चैनल में मैंने SUBJECT वाइज सबको डिस्क्राइब किया हुआ है। आप उन सभी सब्जेक्ट्स को देखें और उसके बाद आपको उसमें से जो भी SUBJECT अच्छा लगता है आप वो SUBJECT चूज़ करके, वो टॉपिक चूज़ करके उनमें से आप वीडियोस देख सकते हैं। आर डी टू खेला उसने, मैं खेलूँगा यहाँ पर डी क्रॉस सी फोर।
अब आप जैसा कि देख रहे हैं उसने खेला है आर एच टू, मैं खेलूँगा सी थ्री। तो इस तरह से मैं गेम खेल रहा हूँ। अब मैं खेलना चाहूँगा यहाँ पर सी टू। उसने खेला है के डी टू। अब मैं खेलूँगा यहाँ पर नाइट ई फोर चेक। तो इस तरह से मैं के सी वन खेला है उसने। अभी मैं टेंथ लेवल के साथ खेल रहा हूँ और धीरे धीरे करके मैं इसमें लेवल भी इंक्रीज करूँगा और मैं पूरी जितने भी इसमें हंड्रेड लेवल से वहाँ तक मैं सभी वीडियोस में बनाऊंगा कि जिससे अगर कोई स्टूडेंट सिर्फ वीडियोस वॉच करता है और इस तरह से रेगुलर प्रैक्टिस करता है तो उसको एक आइडिया आ जाएगा कि मैंने किस तरह से यहाँ पर खेला हुआ है और वो कैसे यहाँ पर खेले हुए मूव्स को देखकर अपना गेम इम्प्रूव कर पाए। मैं यहाँ पर सिंप्लीफिकेशन करूँगा एन क्रॉस सी टू। उसने खेला है आर एच वन। अब यहाँ पर मैं खेलूँगा ए फोर। उसने खेला है के बी वन। तो मैं यहाँ पर खेलूँगा नाइट डी फोर। अब मेरे जो एच सेवन पे बिशप बैठा हुआ है उससे चेक है उसको। उसने खेला यहाँ पर के ए वन, मैं खेलूँगा N cross E two. Bishop cross E two आया है। अब मैं खेलूँगा यहाँ पर क्यू डी टू। ये बहुत ही अच्छा मेथड है जिसके, जिसकी मदद से बच्चे यहाँ पर गेम अपना इम्प्रूव कर सकते हैं। मैं अब खेलना चाहूँगा यहाँ पर ए थ्री। उसने खेला है bishop cross F seven check. जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि उसकी मेट होने वाली है तो इस टाइप के मूव्स वो कर रहा है अवॉइड करने के लिए। तो के क्रॉस एफ सेवन। अब उसने खेला है आर बी वन। तो यहाँ पर अब मैं खेलना चाहूँगा आर बी एट।
उसने खेला है आर बी फोर और मैं खेलूँगा आर क्रॉस बी फोर। ये बहुत ही अच्छा मेथड है, आप ट्राई करें इसको। एफ थ्री आया है और क्यू बी टू चेकमेट। इस तरह से अभी तो जैसे मैं ये मटेरियल हैंडीकैप में नाइन पॉइंट्स पे वीडियो बना रहा हूँ, धीरे धीरे करके मैं आगे इसके ऊपर फाइव पॉइंट्स और थ्री पॉइंट्स में भी मैं वीडियोस बनाऊंगा। तो अब मैं यहाँ पर इसको, चूँकि मैं गेम ख़त्म हो गया है, तो मैं यहाँ पर मटेरियल हैंडीकैप वाला जो ऑप्शन था हमारा नाइन पॉइंट्स वाला, यहाँ पर ये टेंथ लेवल पर मैं जीता हूँ, तो मैं जीतने पे सबसे पहले डब्ल्यू लिखूंगा और आज की डेट डालूंगा। इस तरह से आपको भी अपने गेम का रिकॉर्ड रखना है। आप देख रहे हैं कि special game series nine point series में मैंने अभी टेंथ लेवल पर खेला। आपको एक चीज़ और भी ध्यान रखना है, ये बाकी का जो आप चार्ट मेरा देख रहे हैं ये ब्लैक पेन सीरीज का चार्ट है। मैं जिगजैग ऑर्डर में एटीन्थ लेवल में क्रॉस कर चुका हूँ। अगला वीडियो मेरा जब भी बनेगा वो नाइनटीन के वाइट पर बनेगा। इस BLUE PEN SERIES को मैंने स्पेशल गेम सीरीज भी कहा है और ये मैंने इस तरह से रिकॉर्ड किया है। तो आप भी इस तरह से Mobile Software का चार्ट बनाएं। जैसे ही आप अपना गेम पूरा करें उस पर आप डेट डालें, जीतने के लिए डब्ल्यू लिखें, अगर हारते हैं तो एल लिखना है और डेट नहीं डालनी है। और इस तरह से आप अपना गेम रिकॉर्ड कर रहे हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.